हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ फ्राई bhindi ki sabzi. Bhindi ki sabzi कई तरीकों से बनाया जाता है। आज मैं एकदम सरल और इजी तरीका लेके आई हूँ। एक बार आप bhindi ki sabzi मेरे तरीके से बना के देखिए, बहुत ही झटपट बनके तैयार होगा। Pratibha kitchen में आप सबका स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। bhindi ki sabzi बनाने के लिए हमने लिया है पाँच सौ ग्राम भिंडी। इसको अच्छे से साफ करके पानी सुखा लिया है। अगर आपका पानी सूखा रहेगा तो भिंडी काटने में लिप लिप नहीं करेगी। बहुत ही अच्छी भिंडी और कुरकुरे बन के तैयार होगी। चलिए इसे हम कट कर लेते हैं। हम इसे इस तरीके से काट रहे हैं, इससे आपका समय भी बचेगा। सारे भिंडी को हम इसी तरीके से कट के तैयार कर लेंगे। गैस पे हमने रखा है पैन। पैन में डाला है दो से तीन बड़े चम्मच तेल। हरी सब्जियों में तेल थोड़ा ज़्यादा हम लोग डालते हैं, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। इसमें हम डालें थोड़ा सा पचफोरन और इसमें डालेंगे सात से आठ कटा हुआ लहसुन की कलियां और इसमें डालेंगे दो से तीन हरा कटा हुआ मिर्च। अच्छे से इन्हें भून लेंगे। सा इसमें और डालेंगे सात से आठ कड़ी पत्ता। आप देख सकते हैं लहसुन हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज हमारा थोड़ा पक चुका है। हम अच्छे से इसको मिक्स करके भून लिए हैं। अब इसमें डालेंगे हम कटा हुआ भिंडी। भिंडी डालने के बाद अच्छे से इसको हल्के हाथों से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। भिंडी को आपको बार बार नहीं चलाना, नहीं तो आपकी भिंडी टूट जाएगी। तीन से चार मिनट भिंडी हमारी हो चुकी है। थोड़ा भिंडी हमारा पक के सॉफ्ट हो गया है, आप देख सकते हैं। भिंडी को हमें खुले में ही पकाना है, ढक कर नहीं पकाना है। इसे हम बीच बीच में हल्के हाथ से चलाते रहेंगे। पूरे भिंडी को हम दस से पंद्रह मिनट तक पकाएं। इसे हम मीडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे। अगर आप हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो भिंडी आपकी अंदर से अच्छे से पकेगी नहीं, बाहर से जल भी सकती है। इसके लिए आप इसे मीडियम फ्लेम पे ही करके पकाएं। भिंडी हमारी थोड़ी पक चुकी है। काली मिर्च पाउडर थोड़ा सा डालेंगे और यहाँ डालेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर, ताकि जीरा का फ्लेवर अच्छे से आ जाए सब्जियों में। यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा हल्दी पाउडर और अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। इसमें हम कोई ज़्यादा मसाला नहीं डालें, बहुत ही थोड़ा थोड़ा डाले हैं। अच्छे से मिक्स करके दो से तीन मिनट पका लिए हैं। और इसमें हम डालेंगे लास्ट में स्वाद अनुसार नमक। नमक को डाल के अच्छे से हल्के हाथों से हमने मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं भिंडी हमारी कितनी अच्छी और कुरकुरी बनके तैयार है। आप इससे ज़्यादा कुरकुरी चाहते हैं तो आप और भिंडी को पका लें दो से तीन मिनट तक। और इसमें हम लास्ट में डालेंगे कटा हुआ हरी धनिया। भिंडी हमारी बनके तैयार है। हमने गैस को बंद कर दिया है। चलिए इसे अब सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। हमारी ये bhindi ki sabzi की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर लाइक ज़रूर करें। चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.